ആത്മമിത്രം ആത്മമിത്രം യേശുയൻ ആത്മമിത്രം.
परमेश्वर की बड़े नाम की महिमा हो। फिर से आने वाला प्रभु यीशु मसीह के मीठे और मधुर नाम से सबको जय मसीह की अभिनंदन करता हूँ। फिर से एक बार और आज सुबह ये प्रभात मनन में आकर परमेश्वर की वचन से थोड़ा मनन करने के लिए परमेश्वर ने एक और अवसर हमारे जीवन में दिया है, इसलिए परमेश्वर को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। पिछले दिनों में हम निर्गमन की किताब सोलहवें अध्याय से कुछ बातें मनन करके आ रहा था। परमेश्वर का इस्राएली लोगों के लिए कैसे उनकी मरुस्थल में खाने पीने के लिए व्यवस्था कर रहा है, परमेश्वर का चमत्कार हम देख रहा था, है ना। उसका तेरहवें पद से इक्कीस पद तक हम देखेंगे तो परमेश्वर ने वो मन्ना ऊपर से बरसा रहा है। उसके बाद वो कैसे करना है, कैसे निकालना है, कैसे इकट्ठा करना है, कैसे खाना है, सबका इंस्ट्रक्शन भी उधर दिया हुआ है। वो इसी से हम देख सकते हैं कि hoarding God's provision is also a sin against God. परमेश्वर ने हमको कुछ चीज़ देता है, वो हम परमेश्वर के लिए बिना यूज़ करते हुए हमारे पास पकड़ के रखेगा तो हम परमेश्वर के विरुद्ध में पाप करता है। ये बात को हम इधर देख सकता है। कल भी हमने वही देखा था कि इस्राएली लोगों को खाने के लिए परमेश्वर ने दिया है, परंतु वो लोग खाया नहीं है, वो अगले दिन के लिए वो बचा के रखा है। उसी के द्वारा हम देख सकता है कि वो कीड़ा पड़ गया है, बदबू निकलने लग गया है, एक बहुत बड़ा समस्या उनके जीवन में आ गया है। परमेश्वर ये चाहता है कि हमारे जीवन में भी परमेश्वर ने कुछ वरदान हमारे जीवन में दिया है, कुछ आशीष हमारे जीवन में दिया है, कुछ बातें हमारे हाथों में परमेश्वर ने सौंपा है। वो बात को हम कभी भी प्रभु का महिमा के लिए बिना यूज़ करते हुए हम कभी भी वो पकड़ के नहीं रखना है। ये परमेश्वर हमसे चाहता है। ये इस्राएली लोग ऐसी वो मन्ना को क्यों उसने बचा के रखा है? हम जानते हैं कि उनका परमेश्वर के ऊपर का विश्वास में इतना दृढ़ नहीं था। वो लोग वो सोचा होगा आज तो परमेश्वर ने दिया है, परंतु कल नहीं मिलेगा तो हम क्या खाएंगे। हो सकता है ऐसा विचार में रखते हुए उन लोगों ने रखा होगा। प्रिय भाइयों बहनों, हमारे जीवन में भी बहुत बार ऐसी आशंकाएं, अविश्वास हमारे जीवन में आ जाता है। परमेश्वर के ऊपर भरोसा कभी हमारे जीवन से नष्ट हो जाता है। ऐसी एक अवसर ये यहूदी लोगों के बीच में भी आ गया है। प्रिय भाइयों बहनों, ऐसी एक अवस्था हमारे जीवन में ना आए। हम एक बात को हमको ध्यान करना है, hoarding God's talents is robbery from God's kingdom. हम यदि परमेश्वर ने हमको कुछ चीज़ देता है, वो हम काम में नहीं लेता है, हम बचा के रखता है, ये हम आ, परमेश्वर की राज्य से हम कुछ चोरी कर रहा है, उसी के समानता में है। प्रिय भाइयों बहनों, ऐसी हमारे जीवन में ना आए। हम परमेश्वर हमको चेतावनी दे रहा है। परमेश्वर ने कुछ चीज़ हमको दिया है, वो कभी भी हम पकड़ के नहीं रखना है। इसलिए सभोपदेश पाँच अध्याय तेरह पद में देखा है, धनी लोग उसी का धन कल के लिए बचा कर रखता है, वो उनका नुकसान के लिए है, नुकसान है। प्रिय भाइयों बहनों, परमेश्वर ने हमको धन दिएगा तो वो धन परमेश्वर का महिमा के लिए हमको यूज़ करना है, वो हमको कल के लिए बचा के नहीं रखना है। यदि हमने ऐसी बचा के रखेगा तो वो हमारा नुकसानदायक बन जाता है, उसी में कोई भी डाउट नहीं है। मलाकी किताब उसका पाँच तीन अध्याय आठवें पद में प्रभु परमेश्वर इस्राएली लोगों से, यहूदी लोगों से पूछता है, तुम किससे मुझे चोरी करेगा? तुम दशांश नहीं देता है, परमेश्वर के लिए नहीं देता है, परमेश्वर को देने का चीज़ तुम नहीं देता है, वो परमेश्वर की सन्निधान से एक चोरी की समानता में है। प्रिय भाइयों बहनों, ऐसा हमारे जीवन में ना होए। हम जानता है कि मत्ती सुसमाचार पच्चीस अध्याय में एक राजा इस दुनिया देश छोड़कर दूसरा देश में गया है। जब उनका दास लोगों के पास पाँच और दो और एक चीज़ दे के गया है, बोला था उससे तुम धंधा करना है, मैं आएगा जब तक तुम धंधा करते रहना। दो, दो पाँच मिला है, उसने धंधा करके पाँच और कमाया है, दो मिला है, उसने धंधा करके दो और मिलाया है, परंतु वो एक दिया है, उसने ये सोचा है मेरा ये स्वामी बहुत खतरनाक स्वामी है, यदि मैं ये धंधा करके इनका पैसा नष्ट हो जाएगा तो वो मेरे को मार डालेगा। वो सोचकर उसने क्या कर दिया है, वो चीज़ को आ, उसने मिट्टी के अंदर आ, जमा कर रखा है, उसी के लिए यूज़ नहीं किया है। जब वो स्वामी वापस आया है, उसका मत्ती सुसमाचार पच्चीस अध्याय छब्बीस से अट्ठाईस तक।
हम देख सकता है कि उधर प्रभु उनका स्वामी उसको डांट रहा है, तुम क्यों ऐसा किया है, तुम खुद ही बोल रहा है मेरा स्वभाव ऐसी है, तुमको जानता था मेरा स्वभाव ऐसी है, ऐसी है तो तुम कोई भयंकर के पास कोई चीज़ों में तुम जाके इन्वेस्ट करके उसी का मैं आने के टाइम वो ब्याज के साथ मैं ले सकता था, इसलिए उसके ऊपर डांट रहा है। प्रिय भाइयों बहनों, हम सभी इससे सीखना ये है कि परमेश्वर ने कई चीज़ परमेश्वर का बच्चों लोगों को दिया हुआ है, वो आ, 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 आत्मिक वरदान दिया हुआ है, उसी से हमको प्रभु का महिमा के लिए काम करना है। परंतु बहुत बार हम क्या करता है, वो वरदान को हम छिपा कर रखता है, वो हम उसी के लिए प्रभु का महिमा के लिए कभी भी यूज़ नहीं करता है। उसी के द्वारा प्रभु को कोई भी महिमा नहीं मिल रहा है। ऐसी अवस्था हमारे जीवन में आ जाता है जब हमको भी ये सोचना है एक दिन हमारा स्वामी आएंगे, स्वामी हमसे हिसाब ले लेंगे। जब वो अपने पाँच और दो और कमाया उनको लेके सफाशी दिया है, परंतु कुछ भी नहीं कमाया है, उनको डांट रहा है। प्रिय भाइयों बहनों, हमारा भी प्रभु यीशु मसीह आने के बाद न्याय के सिंहासन के सामने हर एक विश्वासी को खड़ा होना पड़ेगा। हमको दिया हुआ चीज़ों से हमने क्या किया है। परमेश्वर ने हमको भंडारी बना के रखा है। परमेश्वर का कुछ चीज़ें हमारे जीवन में दिया हुआ है, उसी से हमको धंधा करने के लिए यदि हमने नहीं किया तो प्रिय भाइयों बहनों, उसी दिन बहुत बड़ा एक डांट परमेश्वर से हमारे ऊपर मिलेगा। करोड़ों लोगों के सामने हम बहुत बहुत शर्मिंदा होने का एक अनुभव हो जाएगा। परमेश्वर हमको सहायता करे। हम ये पृथ्वी के लिए नहीं है। मत्ती सुसमाचार छह अध्याय बीस में हम देखा है, ये पृथ्वी पे तुमने कुछ चीज़ निक्षेप करेगा तो वो क्या है, कीड़ा काटेगा, चींटी काटेगा, वो नुकसान हो जाएगा। परंतु इसलिए स्वर्ग में तुम संपत्ति जमा करो, उधर कोई भी वो खराब नहीं होता है। प्रिय भाइयों बहनों, हम अपने आप को एक बार देखें, परमेश्वर ने हमारे हाथ में कुछ दिया है, हम वो छिपा के रखता है क्या? परमेश्वर का महिमा के लिए काम में नहीं लाता है क्या? बिल्कुल एक दिन हमको परमेश्वर के सामने, प्रभु के सामने उसी का हिसाब देना पड़ेगा। इसलिए परमेश्वर ने दिया हुआ चीज़ों को धंधा करके परमेश्वर का महिमा के लिए, परमेश्वर का राज्य का विस्तृति के लिए करने के लिए इस वचन के द्वारा परमेश्वर हमको सहायता करे, उसके बड़े नाम की महिमा हो।
ആത്മമിത്രം ആത്മമിത്രം യേശു.